जैश्री राधे, पुझेश्री सद्गुर्दे भगवान के चैनों में प्रणाम आज पुझेश्री भाई जी कहते हैं कि भगवान का नित्य स्मरण परमात्मा को अपना प्रियतम जान लेने पर वास्तों में एक भी छण ऐसा नहीं बीतेगा जिसमें उनका स्मरण ना हो भूल इसलिए होती है कि हम उन्हें प्रियतम नहीं मानते उन्हें प्रियतम माना था गोपी, रमनियों ने जो आधे छण के लिए भी शाम सुन्दर को हिर्दय मंदिर से दूर नहीं कर सकती थी शाम सुन्दर को बाध्धे होकर गोपियों की नजरों के सामने ही सदा थिरक थिरक कर नाचना पड़ता था इसी सत्य तथे के आधार पर कहा गया है कि विरंदावनम परित तिज्यम पाद मेकम नगच्छती भगवान शाम सुन्दर विरंदावन को छोड़ कर एक पग भी कहीं नहीं जाते जाते हों गए हों परन्तु गोपियों की द्रश्टी में तो नहीं गए उनके शाम सुन्दर तो नित्ते उनके साथ है चोबिसों घंटे उनके सहचर है इसका कारण क्या था यही कि गोपियों ने उन्हें परम प्रियतम मान लिया था उनके लिए वे इह लोक और परलोक सबका सारा संबंद त्याग कर चुकी थी अपनी प्यारी से प्यारी सभी वस्तुएं वे श्री कृष्ण के चरणों में सदा के लिए समर्पन कर चुकी थी फिर वे उन्हें कैसे भुलाती प्रियतम आहा कितना प्रिये शब्द है प्रियतम तो कभी चित्त से बिसारा ही नहीं जा सकता कहा है कि तीनों लोकों के व्यभव की प्राप्ति का लालच मिलने पर भी प्रभु को प्रियतम मानने वाले उनके प्रिये जन आधे निमेश के लिए प्रभु के चरण कमलों को नहीं भूल सकते प्रियतम प्यारे जन सब जगय उसी की जहाकी देखते हैं उसी के शब्द सुनते हैं उसी से बाते करते हैं और उसी का चिंतन करते हैं उसके सामने जगत की या जगत के किसी पदार्थ की याद उन्हें कभी भूल कर भी नहीं आती भगवान को प्रियतम बनाने भर की देर है फिर तो जगत की कीमत कुछ रह ही नहीं जाएगी राजपाट धन दौलत इस्त्री पुत्र मान इजजत जीवन मरण लोक पर लोक स्वर्ग मोक्ष सभी कुछ उस प्रियतम के प्रेम परवाह में बह जाएंगे फिर वह श्री श्री चैतन्य के शब्दों में गा उठेगा न धनम न जनम न सुन्दरिम कविताम वा जगदीश कामे मम जन्मनी जन्मिनीश्वरे भवताद भक्ती रहेत की त्वईय जिसमें प्रेम होता है उसमें चाहे एक भी सद्गुण ना हो चाहे वह दुर्गुणो की खान हो प्रेमी का हिरदय उसके गुणों को नहीं देखता वहां माप तोल नहीं होता वहां तो हिरदय सदा के लिए निच्छावर किया हुआ रहता है सब्ज सद्गुण हीन और दुर्गुणी के प्रती भी सच्चे प्रेमी का प्रेम अटूट और सतत वर्दमान ही रह तब परमात्मा को जो सर्व सद्गुणों के आधार हैं अश्वर्य सोंदर्य माधुर्य प्रेम आदी के अशेश खान है प्रेमास्पत बना लेने पर उनका निरंतर चिंतन करते हुए चिंतन हुए बिना अग कैसे रहा जा सकता है बुरे विचार से पर पुरुष का पर इस्तिरी में या पर इस्तिरी का पर पुरुष में प्रेम हो जाता है तो उसमें भी एक दूसरे का स्मरण कभी नहीं चूटता उठते बैठते सोते जागते स्मरती बनी ही रहती है जब लोभी आदमी भगवान के मंदिर में बैठ कर गीता सुनाता हुआ भी मन ही मन धन की टोह में रहता है तब भला परम प्रेमार्णव परम लोभनिय परमात्मा को प्रेतम बना लेने पर वे कैसे भुलाए जा सकते हैं परमात्मा के स्मरण का तार कभी न तूटे इसके लिए हमें परमात्मा को प्रेतम बनाना चाहिए जब तक जगत की वस्तु प्यारी लगती है जगत के पदार्थों के लिए हम परमात्मा को भूलते हैं तब तक हमारे मन परमात्मा प्रेतम नहीं है उन्हें प्रेतम बनाने के साधन है उनके प्रभाव को सुनना जानना उनकी दिव्य सगुन लीलाओं का निरंतर श्रवन मनन और गान करना उनके परम पावन नाम का जब करना उनके सर्वोपरी सर्वाधार दिव्य सुरूप ग गुण धाम एश्वर्य माधूर्य सोंदर्य कारुण्य सक्ख्य वात्सल्य स्वामित्व प्रेम आधी महान गुणों का बारंबार चिंतन करना उनकी क्रपा पर परम और अटल विश्वास रखना